प्रभुश्री राम की नगरी अयोध्या में बन रहे श्री राम इंटरनेश्टल एरबोर्ट का निर्माण कार अंतिम चरण में पहुच चुका है जो की जुलाई तक फाइनल हो जाएगा और फ्लाइट शिड्यूल जारी होने में तकरीवन ती मैने का वक्त लग सकता है और असल राम नगरी अयोध्या में अवद्व शुद्याले के पास 821 एकर में श्री राम इंटरनेश्टल एरबोर्ट का निर्माण किया जारा है जिसके रनवे का कार 90 प्रतिशत और टर्मिनल का कार 75 प्रतिशत पूरा हो जुका है इससे अनुमान लगाया जा रहा है कि राम भक्त डिपोट सक तक उड़ान भर सकेंगे इस पर एरपोर्ट अथोर्टी ओफ इंडिया के प्रोजेक्ट इंजीनियर राजीव कुल्श्रेश्ट बताते है कि इस एरपोर्ट का निर्माण कार तीन फेस में होना है जिसके पहले फेस का कंस्ट्रक्शन 331 एकर में चल रहा है और उसमें रन्वे का निर्माण 90 फेस सदी और टर्मिनल बिल्डिंग 75 फेस सदी तक पूरा हो चुका है साथ ही कंट्रोल टॉवर भी बन कर तयार हो गया है रन्वे सेवटी के लिए विशेश कैंट वन लाइटिंग का कार रिख किया जा रहा है जिससे रात और धुंद के समय में भी आसानी से विमानों की लेंडिंग कराई जा सके पताये जा रहा है कि इस एरपोर्ट का निर्माण श्री राम जन्हुमी मंदर की तरज पर किया जा रहा है जिसको 328 करोड की लागत से पूरा किया जाएगा ब्यूर रिपोर्ट टीवी 24